इसके बाद दस्वी दमाद की तालिबा इनामदा साहमा शिकेश तो यहां पर आये और अपनी पात पेश करें मुद्द सामाईन इक्राम स्टेट का जल्बे आप्रोच वेरनमानानी खुशुसी आसाते देख राम और मेरे साथियो अस्कलाम अलाइकूम लहू वतन के शहीदों करण लाया है उचर रहा एक जमाने में नाम आज़ादी मेरा जिस साथियों आज की जश्न आज़ादी के मौगे पर मुसल्मानों के हैं फिर्दार पर मुझ अर्ज करना चाहती हूँ आप से इल्दिमा से के वबर समाथ करमाएं आज हमें जो आज़ादी की नेमत हासिल हूँ भी है इस नेमत को हासिल करने के लिए हमारे मुसल्मान बाईयों ने बहुत जग्दों जहेश की अंग्रेदों के दुर्म सितम, वहशी राजे और काजिलाना रवायों को फत्म करने के लिए मुक्तलिक तहरीके चलाई जंगे की और नुमा एक इतार अंग्रेदों के फिलाप आजा किया जंगे शाधत को अखनाया ना होंगा राएगा फूल शहीदाने बतन हर्गी यही सुर्की बनेंगी एक दिन उनुआ ने आज़ा दिन मोजी सामाई मैसूर की वाजी जिने हंटीपू सुल्तान रह मुझलाले के नाम से जानते है अगर जंगे आज़ादी की तारिक में उनका नाम दही लिया जाए तो जंगे आज़ादी की तारिक अधूरी रह जाएंगी ये वो शक्सियत थी जो निहाय थी दिले नीडर और शुजास वाली थी वो मुस्तकील अंग्रेजों की खिलाफ चैलेज बने रहे मैसूर की तारिक गवा है कि उन्होंने अपना सब कुछ हिंदुस्तान के आज़ादी के लिए कुर्बान कर दिया वो जब तक जिन्दा रहे शेर की तरह लड़ते रहे इसलिए उनका ये मकौला मश्वूर है गीदर की सो साले जिन्दगी से शेर के एक दिन की जिन्दगी अच्छी है सामय निक्राम जब वो शहीद हुए तो अंग्रेजों ने ये समझ लिया कि आज इंतुस्तान हमारा है लेकिन सामय निक्राम अल्ला ताला ने अंग्रेजों के खिलाब देवबर्ट की सर्जमी से उन्मा इक्राम को भारा गालीबन 51,000 रुमा इक्राम ने इस जग्या आज़ादी की तहरीक में सजा लिया आज़ादी भारत के आज़ादी के लिए शेकुल हिंद रहमतुलाले ने तहरीके रेश्मी रुमाल तहरीक चला ही जिसकी वज़ा से उन्हें मांटा के कैस्थाने में गर्धनात सजा दी ग इन हज़ादी की कायादत में मुनज़म जंग के तरीके आमल में लाए गए और जब अंग्रेजों को इस बात का पदिशा हुआ तो अंग्रेजों ने ये समझ दिया तो अंग्रेजों ने मुसल्मानों के मधभ यात्राइक पर हमला करना शुरू किया और मगरिबी तहजीब में मुसल्मानों को कायव करना शुरू किया इस तमाम साज़िशों को फ़त्म करने के लिए तहरीके देंबर में जद्दो जहेश की और मुसल्मान भाई इन तमाम तैरिकों में पेश पेश रहे अपने लहू से इस बाग जमन को उखारा जब बड़ा वक्त गुलिस्ता पे तो पून हमने दिया जब बाहर आई तो कहते हैं तेरा काम नहीं सामाली करांग उन्नीज से जम्यत उल्माउंद का आवा कयाम में आया इस जम्यत उल्माउंद ने बड़ार्मी मामुलाद के खिलाफ आवद रखाई और अंगरेजों के खिलाफ क्वार की तगरीरों और बगावतों का सिल शिलता रहा और उनिस सो इनिस में इंदू मुस्लिम इत्यात के पिरण रौनुमा हुई जिसके इस किरण को तैरी की खिलापत कहते हैं जिसके बानी मुलाना मुहुमार आली जोहर थे इस तैरी कोफ़त को करने के लिए जल्यान वाला पागेसानी हामल में लाया गया बाईयों जंग आजादे के इतनी कुर्बानियदी गई इतनी कुर्बानियदी गई जिसे अगर सुनाना चाह से तौकत में नहीं होंगी इस लवू और कुर्बानियों की वज़ा से आज हमारे इंदूस्तान आजाद है जिसे हम कभी भुला नहीं सकते आज हम इस सरजमी पर आज़ादी की जिन्दगी बसर कर रहे है वो इन हजराज की पुर्वानियों का तोफा है जिसे हम यों में आज़ादी पंद्रा उबस उनिस सो सैतालिस के नाम से मनाते है बागबा आज़ाद है सहन चमन आज़ाद है हो उपारत दोस्तों अपना वतन आज़ाद है